इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आख पता दे अब से कुछ देर पहले नितीश कुमार दिल्ली पहुंच कहें हैं उन्होंने मीजा से बात करते हुए कहा कि पार्टी की मीटिंग में हिस्सा लेने के लिए आए हैं मीटिंग के बाद बाद करेंगे आज ही नितीश और ललन सिंग की मुलाकात संभव है हाला कि नितीश जब पतना में थे दिल्ली उड़ने से पहले उन्होंने कहा कि राश्टी कारिकार्णी की बैठक होती है कल जो बैठक होने वाली है ये सामाने बैठक है लेकिन आज ही ललन सिंग को लेकर कि बड़ा फैसला हो सकता है हाला कि नितीश ने मीडिया से कुछ नहीं बोला वो बोले कि हर साल ऐसी मीटिंग होती है सबसे बड़ी ख़बर हम आपको बता रहे है नियूज एटीन इंडिया पर बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार दिल्ली पहुंच च तो इस वक्त की सबसे बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं अपसे थोड़ी देर पहले जेडियू दफ्तर से बाहर निकले लालन सिंग उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जेडियू एक है और एक ही रहेगा उन्होंने आगे कहा कि नितीश कुमार जेडियू के सर्वमान्य नेता है चा सिर्फ बयान देने के लिए ललन सिंग ने ऐसा कहा है या उनके खिलाफ कोई आक्शन होने वाला है क्योंकि ललन स के सामने आ रहे थी जो जेडियू के कारिकर्टा कह रहे हैं कि पार्टी में कुछ भी ठीक नहीं है और सामान इस्ति है लेकिन अब ललन सिंग कह रहे हैं कि हमारी बैठक है जेडियू एक है और सर्मान नेटा नितीश कुमार है नितीश कुमार जी पार्टी के सर्ममान नेता है और जनता दल उनाइटेड एक है एक रहेगा आप चाहे जितना प्रयास कर ले इस बीच के इंडूय मंतरी गिरिराथ सिंग ने नितीश कुमार पर बहुत बड़ा हमला बोला है नितीश कुमार की सरकार कुछ दिन की महमान है ये कहा गया है नितीश कुमार तिजस्वी को CM नहीं बना रही हैं ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर News 18 इंडिया पर हम आपको दिखा रहे हैं गिरिराथ सिंग जो की केमरी मंत्री हैं क्योंकि ऐसी भी खबरे हैं कि क्या नितीश कुमार पाला बदल सकते हैं लेकिन जब वो पटना में थे उनके साथ सुभा तिजस्वी यादा भी मजूद थे